अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे एकदम चटपटी स्पाइसी मसालेदार मटन बिरयानी। बहुत आसानी से बेहतरीन बिरयानी आप बना सकते हैं जब आप इस मेथड को फॉलो करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं ये ज़बरदस्त सी मटन बिरयानी हम किस तरह से बनाएंगे। तो सबसे पहले बिरयानी का एक खुशबूदार मसाला तैयार करेंगे। आधा टीस्पून सौंफ, एक टीस्पून ज़ीरा, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक बादियान का फूल, एक चौथाई nutmeg यानी कि जायफल और एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और एक लेंगे जावित्री और सात आठ लौंग लेंगे और आठ दस छोटी इलायची लेंगे और एक बड़ी इलायची लेंगे। तो ये जितने भी साबुत गरम मसाले हैं इनको एक मिक्सी के जार में डालकर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, इसका एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा बिरयानी का मसाला तैयार है, एक खुशबूदार मसाला तैयार है। रख देते हैं इसको एक साइड में और इसी मिक्सी जार में हरी मिर्च पीस लेंगे। तो ये तेज़ तीखी वाली हरी मिर्च है, आठ से दस हरी मिर्च ले लेंगे, दो तीन चम्मच पानी डालकर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं, जितनी तीखी बिरयानी आपको पसंद है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो ये हरी मिर्च का पेस्ट भी तैयार हो गया है, इसको भी अभी रख देते हैं एक साइड में। अब यहाँ पर एक किलोग्राम मैंने मटन लिया हुआ है। तो मटन में हमें कुछ मसाले शामिल करने हैं। मैं ये बिरयानी मटन में बना रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो इसको चिकन में या फिर अपने पसंद के किसी भी मीट में बना सकते हैं। अब इसमें डालेंगे वन एंड हाफ़ टी स्पून नमक, आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून garam masala, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, दो टीस्पून धनिया का पाउडर और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। और नमक मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो ये जितने भी पाउडर्ड मसाले हैं ये मटन के अंदर चले जाएंगे। इसके साथ ही हमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है इसमें। तो तीन टेबल स्पून मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया हुआ है। एक कप इसमें दही डाल देंगे, ये खट्टा वाला दही है और क्योंकि ये दही थोड़ा ज़्यादा खट्टा है इसलिए मैं इसमें नींबू का रस नहीं डाल रही हूँ। अगर आपका दही कम खट्टा है तो फिर आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। साथ में जो हमने बिरयानी का मसाला तैयार किया है वो भी हमें इसमें डाल देना है और जो हरी मिर्च का पेस्ट तैयार किया है वो भी हमें इसमें डाल देना है। साथ में डालेंगे हरे धनिए और पुदीने के पत्ते और इसी के साथ हमें इसमें golden fried onion भी डालनी है। तो ये दो मीडियम साइज़ की तली हुई प्याज है, तकरीबन एक कप के करीब, ये हम इसमें डाल देते हैं और इन सभी मसालों को खूब अच्छी तरह से मिला देंगे। अब अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको मैरिनेशन के लिए रख सकते हैं और अगर टाइम की कमी है तो आप इसको डायरेक्ट भी पका सकते हैं। मैं बस दस पंद्रह मिनट के लिए इसको मैरिनेट कर रही हूँ। अब यहाँ पर हम एक प्रेशर कुकर ले लेंगे जिसमें कि हम अपना मैरिनेट किया हुआ मटन डाल देंगे और इसी के साथ हमें इसके अंदर डालना है एक कप तेल। तो ये वही तेल है जिसमें कि मैंने प्याज को गोल्डन फ्राई किया था। इसमें प्याज की खुशबू होती है तो वही तेल यूज़ कीजिएगा। अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे। हाई फ्लेम पर हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। जब इसमें खूब अच्छे से भाप बन जाएगी, अच्छी तरह से इसमें खौल आने लगेगी, तब हमें इसको गलाना है।
तो हरी मिर्च का जार मैंने खंगाल दिया था, जिसमें मैंने तीन चार चम्मच पानी डाला। ज़्यादा पानी हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी मटन और दही अपना पानी छोड़ेगा। अब हम इसमें प्रेशर कुकर की लिड लगा देंगे। हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और लो फ्लेम पर इसको तकरीबन दस मिनट के लिए पकाएंगे और फिर इसके प्रेशर को खुद से निकलने देंगे। तो अब क्या करना है, हमें थोड़ा सा तेल निकाल लेना है इसमें से, जिसका इस्तेमाल हम बाद में कर लेंगे। एक चौथाई कप के करीब निकाल लेते हैं इसको। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन वन बाय फोर कप तेल निकाल लिया है। बाद में बिरयानी की लेयरिंग के टाइम इस्तेमाल कर लेंगे। अब गैस की फ्लेम को हाई करके इसमें जो एक्स्ट्रा पानी दिख रहा है उसको ड्राई कर लेंगे, क्योंकि ये ग्रेवी काफ़ी पतली है। तो गैस की फ्लेम को हाई करके इसमें से हमें पानी को ड्राई कर लेना है। तो बस यहाँ पर गैस की फ्लेम को हाई करके मैंने इसमें से एक्स्ट्रा पानी ड्राई कर लिया। अभी रख देते हैं इसको एक साइड में और चलिए बिरयानी के लिए चावल उबाल लेते हैं।
तो यहाँ पर तकरीबन साढ़े तीन लीटर पानी उबलने के लिए रखा है मैंने। इसमें दो तेज़पत्ते डाल देंगे और साथ में डालेंगे इसके अंदर दो तीन दालचीनी के टुकड़े और छोटी इलायची और लौंग और एक टेबल स्पून इसके अंदर तेल भी डाल देंगे, जिससे कि चावल खिले खिले रहेंगे। नींबू का रस डाल देंगे, आधे नींबू का रस डाला है मैंने, इससे भी चावलों में खिलापन रहता है। और तीन टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है नमक। अब हमें इसमें पाँच से छः हरी मिर्च भी डाल देनी है। ये हरी मिर्च बहुत अच्छा फ्लेवर छोड़ती हैं पानी के अंदर। और इसमें उबाल आने का वेट कर लेना है। जब तक पानी में उबाल आ रही है, इधर मैं आपको दिखाना चाहूँगी, मैंने चावलों को भिगो लिया था। बासमती गोल्डन राइस लिया मैंने, सेला राइस। इनको डेढ़ से दो घंटे पहले भिगो लिया था और चार कप के करीब मैंने लिए हुए हैं, यानी कि आठ सौ से साढ़े आठ सौ ग्राम है ये। आप चाहें तो पाँच कप तक चावलों को ले सकते हैं। चावलों को अच्छी तरह से धोने के बाद आपको इनको डेढ़ दो घंटे भिगोना ज़रूर है, क्योंकि ये सेला चावल हैं, ज़्यादा भीगना इनका ज़रूरी होता है। वैसे आप चाहें तो जो नॉर्मल बासमती राइस होते हैं वो भी ले सकते हैं, लेकिन जो नॉर्मल राइस हैं उनको बस आधे घंटे भिगोइएगा। अब हमें अपने भीगे हुए चावलों के अंदर से पानी निकाल देना है और शामिल कर देना है इसको उबले हुए पानी के अंदर। जब पानी में उबाला जाए तभी आपको इसके अंदर चावल डालने हैं। और अब चावलों को पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। तो यहाँ पर हमारे चावल एकदम अच्छे से कुक हो गए हैं और तकरीबन नाइन्टी परसेंट कुक हो चुके हैं ये। तो अब इसमें से एक तिहाई कप पानी निकाल लेंगे, इसका इस्तेमाल हम बाद में कर लेंगे। इसको साइड में रख देते हैं और चावलों को हम छान लेते हैं। अब बिरयानी की असेंबलिंग कर लेंगे। तो सबसे नीचे हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे, ग्रेवी में से थोड़ा सा तेल इसमें लगा देंगे जिससे कि चावल नीचे ना लगे। और अब हमें इसके ऊपर चावल डालना है। तो चावल को मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। तो पहली लेयर हम इसमें डाल देंगे और अब हमें इसमें डालनी है ग्रेवी। तो आधी ग्रेवी हम इसमें डाल देंगे, अच्छी तरह से इसको फैला देंगे। और इसी के साथ हम इसमें हरा धनिया और पुदीने के पत्ते डाल देंगे और तली हुई प्याज डाल देंगे। तो टोटल मैंने तीन प्याज फ्राई की थी, दो मैंने ग्रेवी में यूज़ कर ली और एक लास्ट में हम गार्निशिंग में यूज़ कर लेंगे। अब फिर से हम चावल डाल देंगे और इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा kewra water और food color और इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे इस तरह से। और अब हमें बाकी की बची हुई सारी ग्रेवी इसमें डाल देनी है।
तो यहाँ पर मैंने सारी ग्रेवी डाल दी। अब हमें बाकी के बचे हुए सारे चावल इसके ऊपर डाल देना है और इनको इवनली स्प्रेड कर लेना है। अब हम इसके ऊपर food color और kewra water डालेंगे, साथ में हरे धनिए और पुदीने के पत्ते डालेंगे और साथ में जाएगी इसमें तली हुई प्याज। अब हमने जो ग्रेवी के अंदर से तेल निकाल लिया था एक चौथाई कप, वो हमें इस तरह से फैलाते हुए डाल देना है ताकि चारों तरफ चावलों में अच्छे से फैल जाए। और इसी के साथ इसमें एक तिहाई कप के करीब पानी डाल देंगे और बस अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और पहले हाई फ्लेम पर वेसल को अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, क्योंकि ये हैवी बॉटम वेसल है तो मैंने नीचे तवा वगैरह नहीं लगाया है। अगर आपका वेसल हल्का है तो आप नीचे तवा लगा लें, उसको अच्छी तरह से गर्म कर लें और फिर लो फ्लेम पर तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए इसको दम के लिए रख दें। तो पंद्रह मिनट के बाद हमारी जो बिरयानी है ये अच्छे से दम हो जाएगी, खूब अच्छे से इसमें भाप बन जाएगी और बस यहाँ पर हमारी बिरयानी बनकर तैयार है। तो बस आपने देखा कितनी ज़बरदस्त बिरयानी हमारी कितनी आसानी से बनकर तैयार हो गई। और हल्के हल्के हाथों से हमें इसको ऊपर नीचे कर लेना है और आप देख सकते हैं जितनी ये देखने में ज़बरदस्त लग रही है, खाने में ये उतनी ही टेस्टी है, बहुत ज़बरदस्त बनती है। बिल्कुल क्या आपने शादी वगैरह में बिरयानी खाई होगी उससे भी ये कहीं ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें, मुझे पूरी उम्मीद है ये बिरयानी आपको बहुत पसंद आएगी और आपकी फेवरेट बिरयानी के लिस्ट में ये शामिल होने वाली है। तो बस ट्राई करें आप ये ज़बरदस्त सी बिरयानी की रेसिपी और मुझको ज़रूर बताएं आपकी ये mutton biryani कैसे बनकर तैयार हुई। बहुत ही आसान तरीके से मैंने ये बिरयानी बनाई है जिससे कि आप इसको एकदम झटपट से बना सकते हैं। तो ट्राई कीजिएगा इस ज़बरदस्त सी रेसिपी और मुझको अपने फीडबैक्स भी ज़रूर दीजिएगा आपकी mutton biryani कैसी बनकर तैयार हुई। और ये देखिए ज़बरदस्त बिरयानी तैयार है, बहुत ही फ्रेगरेंट बनी है ये, इतनी खुशबूदार है कि बस आप खाएंगे तभी जान पाएंगे ये कितनी टेस्टी बनती है। तो ट्राई करें और मुझको ज़रूर बताएं कैसी बनी आपकी बिरयानी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।